अस्सलाम वालेकुम सभी भाइयों को, मैं हूं शफ़ी Bengaluru से, जैसे हर बार बताता हूं। नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल। तो चलिए देखते हैं आज हमारे पास क्या रॉड्स आए हैं। pioneer के pioneer के जो ज़्यादा रिक्वायरमेंट आ रहा है, pioneer के पॉपिंग रॉड, सर्फ रॉड और थोड़े टेलीस्कोप रॉड। तो ये रिक्वायरमेंट ज़्यादा आ रहा है क्योंकि विदाउट अपलोड ही सब लोग, बहुत लोग इसकी मांग कर रहे हैं। तो सोचा इसको अपलोड कर दूं क्योंकि इसके साथ में और भी बहुत सारे बॉक्सेस निकाला, लेकिन वो और भी ज़्यादा मॉडल्स है। तो शायद वो वीडियो मैं करते करते पिछली बार जैसा ये cover one and half hour वो वीडियो हो सकता था। तो उसीलिए सोचा मैं चलो जो है उसमें से पहले ये फिनिश कर लेते हैं, बाद में वो चाहिए तो फिर अपलोड हो जाएगा। तब तक इसमें से आपको जो भी ज़रूरतमंद लग रहा है, जो सब लोग कमेंट्स कर रहे थे, तो आप लोग ये रॉड्स ले सकते हैं। तो फर्स्ट शुरुआत करते हैं ट्रैवल रॉड, सॉरी ट्रैवल नहीं, टेलीस्कोप रॉड। टेलीस्कोप रॉड जो बहुत लोग मांग रहे थे, तो चलिए देखते हैं टेलीस्कोप रॉड में। हाँ हाँ फायर फायर जो पिछली बार पिछली बार स्टॉक आया था, आ, फिर से रीस्टॉक हो चुका है pioneer का टेलीस्कोप रॉड। तो pioneer का टेलीस्कोप रॉड इसमें ऑलमोस्ट एक दो तीन साइज़ होंगे। आ, जो भी साइज़ है मैं अपलोड कर दूंगा कैटलॉग में, तो वहाँ पे देख के ले सकते हैं। लेकिन अभी हमें यहाँ जो मिला है वो देख लेते हैं। तो ये आया है two ten, two ten means almost seven feet का रॉड है। तो यहाँ देख सकते हैं रॉड का डिटेल। और बहुत लोग पूछते हैं डाइव कुछ भी हो, जो ब्रांड्स है कॉपी है या ओरिजिनल है, तो मैं आप भी बताता हूँ। जो भी आप डाइवा, pioneer, लुकाना, ये सब ब्रांड्स आप मेरे पास देख रहे हैं, ओरिजिनल जिनीन ब्रांड है, कॉपी इसमें कुछ भी नहीं है। जैसे पेन हो, बुग्रासिया हो, मेचल फ्लोड हो, जो भी जितना भी प्रोडक्ट्स मेरे पास खासकर रॉड्स में देख रहे हैं, तो कुछ भी कॉपी नहीं है, पूरा ओरिजिनल प्रोडक्ट है। क्योंकि बहुत लोग वो कमेंट्स करते हैं, प्लस व्हाट्सएप में भी बहुत पूछ रहे हैं, क्योंकि क्यों मार्केट में मार्केट में जैसा जुपिटर सुपीरियर कॉपी आया था, वो ये कॉपी को लेके मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, कॉपी है ओरिजिनल है। तो वो अपना आपका पूछना फ़र्ज़ है, मुझे बताना है, मैं बताता हूँ। लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे ख़त्म कर दूँ ताकि वहाँ पे ज़्यादा कमेंट्स ना आए। तो पूरा जिनिन प्रोडक्ट है, बेफिक्र लीजिए, पूरा ओरिजिनल है, यहाँ पे कुछ भी कॉपी नहीं मिलेगा आपको। खासकर ये तीन ब्रांड, डाइवा, pioneer, लुकाना, ये तीन। और बाकी के जो मेरे पास आते हैं पेन, अबू ग्रासिया, मेचल फ्लोड और ये डेटोनेटर, ये सब आपको ओरिजिनल मिलेंगे, कॉपी नहीं मिलेंगे। हाँ, अगर कॉपी कुछ आया, मैं खुद बोल दूंगा आपको, आपको कॉपी है सीधे। मुझे क्या है सेल करना, मैं पहले ही बोलता हूँ, सेल हो या ना हो, कॉपी है तो कॉपी, ओरिजिनल है तो ओरिजिनल बता के देता हूँ। तो चलिए pioneer का सेवन और एट, हाँ सेवन और एट दो ही साइज स्टॉक आया है। और कलर्स, कलर्स इसमें ऑलमोस्ट कुछ मिक्सिंग होंगे, जो भी है हम वो कैटलॉग में दे देंगे, वहाँ पे देख के ले सकते हैं। और बेहतरीन रॉड है, पिछली बार भी स्टॉक आया था, बहुत अच्छा रॉड है। और शायद ये आगे का सॉलिड नहीं है, कार्बन ही है, जैसे ग्लास कार्बन आता है उसी तरह का, क्योंकि पूरा मैट फिनिशिंग रॉड है उसी लिए बता रहा हूँ। ओके, <clears throat> तो सेवन फीट और ये पूरे टेलीस्कोप है, तो इसको <clears throat> ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। और उसके बाद हमारे पास क्या आया है देखते हैं। तो उसके बाद आया है पॉपिंग रॉड। पॉपिंग रॉड जो andaman anglers, andaman anglers बहुत मांग कर रहे थे इसकी, जो बहुत जल्द स्टॉक ख़त्म हुआ था मेरे पास, तो इस बार ज़्यादा स्टॉक किया हूँ, आप लोग आराम से कल से बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और इसकी खास बात यह है, चार्जेस जितना चार्जेस लगता है उतना ही चार्जेस लगता है, आपको पीवीसी पाइप का एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगता, ये सबसे बड़ी बात है। और प्राइस भी जैसे मैं बताता हूँ, बाकी ब्रांड जैसा हाई प्राइस नहीं है, बजट प्राइस है। ये वाले रॉड्स बहुत बेहतरीन है, जो बजट प्राइस में इतने अच्छे रॉड्स हैं, खासकर pioneer में। क्योंकि जैसे हमारा लुकाना, लुकाना तो छोड़िए, लुकाना जो भी देता है कम प्राइस में ही देता है, तो वो एक प्रीमियम ब्रांड है हमारा। बाकी उसके बाद आता है pioneer, उससे ज़्यादा आता है डाइवा, उससे ज़्यादा जो मैं पिछली बार पेन के लेके आया था वो वाला, वो वाला हाईएस्ट प्राइस आता है। तो इस तरह अभी उसके ऊपर के जो ब्रांड्स नए जो मार्केट में आ रहे हैं, सीधे आ रहे हैं बीस बीस हज़ार का रॉड आ रहा है, तो बहुत लोग को इफेक्ट नहीं होता है। तो चलिए बढ़िया है, pioneer है, लुकाना है, तो क्या गम है। तो पॉपिंग रॉड, ये क्या नाम, हाँ नाम बोलना ही भूल गया मैं, G T warrior, G T warrior sea spirit popping rod, sea spirit popping rod है। तो ये देखते हैं, ये एक अच्छे हेवी पोच के साथ है, जो आपका रॉड डैमेज होना वगैरह कुछ ये नहीं रहेगा। और यहाँ पे आपको स्ट्रिप दिया है, ये जो स्ट्रिप दिया है आप नॉर्मल ऐसे भी कैरी कर सकते हैं, या तो आप लूज करके अपने शोल्डर में भी हैंग कर सकते हैं, बहुत बेहतरीन है। तो <clears throat> बाकी, बाकी पॉपिंग रॉड ये ऑलरेडी बहुत बार आ चुका है स्टॉक में, फिर भी जो नए मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उनको बताना है। तो चलिए पॉपिंग रॉड देखते हैं।
तो ये देख सकते हैं, इसका बट इसका बट देख सकते हैं, बहुत बेहतरीन है। और इस पे ऑलरेडी रिव्यूज़ रिव्यूज़ बहुत सारे आ चुके हैं ये रॉड के, कुछ बोले जैसा ही नहीं है। और <clears throat> यहाँ पे देख सकते हैं फूजी फूजी गाइड्स के साथ आता है, तो फूजी गाइड्स आप यहाँ पे स्कैन भी कर सकते हैं। जी टी वॉरियर एक बहुत बेहतरीन रॉड है जो प्रीमियम में इतना हैवी रॉड है। तो पॉपिंग रॉड ऑलमोस्ट जैसे पी सिक्स लाइन रेटिंग दिया है। और फूजी का रील सीट <clears throat> रील सीट जो है फूजी आता है, रील सीट का फूजी ये है, क्योंकि ये हैवी रॉड है तभी जाके पूरा इसमें सही से दिया है। और ये देख सकते हैं, ये जो दिख रहा है ज़्यादा पुशअप मत कीजिए, वो उतना ही बैठता है। फ्यूचर प्लानिंग है, जैसे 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 आप यूज़ करेंगे वो सही से फिट हो जाएगा। और <clears throat> थोड़ा रॉड का डिटेल बताता हूँ। जीटी वॉरियर और pro graphite popping rod, sorry power graphite popping rod, और लेंथ में आता है seven point six feet. Seven point six means almost ये वन पॉइंट सिक्स फीट होगा और ये सिक्स फीट का आपका आगे का बट होगा, और नहीं आगे का टिप होगा। Thirty to sixty L B line rating है और thirteen twenty seven point three kilo, twenty seven point three kilo deadlift दिया है रॉड का डेडलिफ्ट। और बाकी ट्वेंटी सेवन मीन्स ऑलमोस्ट आप इसमें फिफ्टी किलो तक के फिश को भी आराम से होल्ड कर सकते हो, हैंडल कर सकते हैं। और कास्टिंग वेट दिया है hundred to two hundred gram, two hundred gram casting weights है, वेट है जो heavy poppers, heavy lures, heavy stick baits use करते हैं उनके लिए बेहतरीन है। और <clears throat> बाकी, बाकी हंड्रेड परसेंट कार्बन है और designed developer in Singapore, developer in Singapore. और बाकी डिटेल्स तो इसमें बस उतना ही है। और बाकी रॉड जैसे मैं बोलता हूँ बहुत हेवी है, बहुत बेहतरीन रॉड है। और डिज़ाइन भी देख सकते हैं यहाँ पे, ये सब क्राफ्ट है, हैंड क्राफ्ट, ये सब हैंड क्राफ्ट है जो डिज़ाइन दी है। और फूजी गाइड्स, और ये जो देख सकते हैं आगे का टिप गाइड, टिप गाइड जो बढ़ने से बहुत सेफ करता है और बहुत हेल्पिंग करता है ये गाइड्स खासकर। और सेरेमिक्स, सेरेमिक्स भी ऑलमोस्ट बड़े-बड़े हैं जो Fuji sorry F G knots use करते हैं उनके लिए, ताकि वो लाइन आराम से बाहर आउट हो सके, आपका वो सेरेमिक्स डैमेज ना कर सके, उसी लिए पहले ही सेरेमिक्स पूरे बड़े साइज में दिया है, लाइन आराम से आउट हो जाएगा, कुछ डिस्टर्बेंस नहीं रहेगा। और बाकी प्राइस, प्राइस जो है स्क्रीन पे आ जाएगा, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। G T warrior, G T warrior. तो उसके बाद देखते हैं हाँ जब पॉपिंग रॉड का बता रहा हूँ तो पॉपिंग रॉड फिनिश कर लेता हूँ। बाकी सर्फ रॉड है वो ने, नेक्स्ट में ये कर लेता हूँ। और डॉग टूथ डॉग टूथ आ चुका है 8.3 8.3 फीट में। आ, वो ऑलमोस्ट 7.6 फीट उससे वन फीट ज़्यादा रहेगा ये वाला। तो ये भी देख सकते हैं एक बहुत हेवी इसके साथ। तो अच्छा ये वाइट कलर में शायद नहीं दिख रहा है तो ओके। तो ये बहुत वेट है उससे ज़्यादा हेवी ये है गेज पाइप का। तो बढ़िया है चलिए देखते हैं जो भी वेट आता है वो चेक कर लेंगे कोरियर में। और इसका नाम था अच्छा Dogtooth Dogtooth tuna. Okay Dogtooth tuna एक बहुत बेहतरीन पोच के साथ। और बाकी यहाँ पे शायद आपको क्लियरली दिखेगा चेक कर सकते हैं। ये भी बहुत हेवी रॉड है जैसे जीटी वॉरियर है उससे हेवी बोल सकता हूँ ये वाला क्योंकि इसके ऊपर कैचेस ऑलरेडी देख चुका हूँ मैं डॉक्टर डॉक्टर टूना पे। तो चलिए बहुत बढ़िया है। हाँ इसका मेरे पास एक क्लिक भी है जो पिछली बार भी मैं बोला था आ, स्क्रीन पे दूंगा भूल गया लेकिन इस बार ज़रूर मैं अपलोड करूँगा। जो मेरे कस्टमर जो अपलोड किए थे मुझे फॉरवर्ड किए थे टूना का डॉक्टर टूना के साथ ही आ, वो ऑलरेडी पूरा यहाँ तक है यहाँ पे होल्ड किए हैं फिश पूरा नीचे लैंड हुआ है मुंडी से यहाँ पे टेल है तो सोच सकते हैं कितना बड़ा है। तो ये रॉड पे बहुत बेहतरीन रॉड है मैं वो क्लिक ज़रूर शेयर करूँगा याद से क्योंकि पिछली बार भी बहुत बार मैं बोलता हूँ कुछ ना कुछ लेकिन वीडियो एडिट के समय भूल जाते हैं हम आ, वो फोटोज़ देना। तो ये देख सकते हैं ग्रीन सीरीज़ ग्रीन सीरीज़ का कार्बन आता है ग्रीन सीरीज़ का और बहुत हेवी है। और ये भी आता है फूजी गाइड्स के फूजी इसके साथ रील सीट के साथ फूजी रील सीट। और बाकी कार्बन ये भी बहुत हेवी है और ये भी ऑलमोस्ट आपको इतना बाहर आता है तो यहाँ पे देख सकते हैं इतना बाहर आता है। अच्छा रिसेंटली रिसेंटली हमारे विशाल भाई जो अंडमान में अंडमान में थर्टी किलो का जीटी लैंड किए थे तो यही रॉड है जो डॉक्टर टू डॉक्टर टू इसका नाम बहुत जल्द भूल जाता हूँ मैं। तो इसका वीडियो देख सकते हैं हमारे विशाल भाई के चैनल पे जाइए डी जर्मी वेट रिसेंटली अपलोड हुआ है जीटी अंडमान फिशिंग का वीडियो तो वहाँ पे देख सकते हैं ये रॉड का पावर तो ऑलरेडी क्लियरली वो अपलोड किए चेक कीजिए उनके वीडियोस। तो बहुत बेहतरीन है ग्रीन सीरीज़ के साथ आता है। Green series almost green series carbon ही है लेकिन इसके ऊपर ये जो हैंड क्राफ्ट किया है ये सब हैंड क्राफ्ट है जो रॉड का खूबसूरती बढ़ाता है तो और भी अच्छा इसमें वो हैंड क्राफ्ट किए हैं। और ये भी आता है फूजी गाइड्स के साथ फूजी गाइड्स के साथ। तो यहाँ पे चेक कर सकते हैं स्कैनर फूजी गाइड्स के साथ आता है।
और pioneer रॉड पोच ऑलमोस्ट यहाँ पे फ्री दिया है। तो ऑलमोस्ट रॉड का प्राइस ले रहे हैं, पोच जो आपको आ रहा है उसमें वो फ्री है कंपनी से, बाकी रॉड का प्राइस सिर्फ कंपनी ले रहा है, क्योंकि वहाँ पे क्लियरली दिया है तो वही बताना है हमें। तो इसका भी आगे का टिप देख लेते हैं। तो ये भी ऑलमोस्ट थ्री लेग ही होगा, ताकि वो <clears throat> बढ़ने के लिए, हाँ थ्री लेग का ही है। जैसे सेम डिट्टो मैं रॉड जैसे एक्सप्लेन किया, इसका भी सेरेमिक्स बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, ताकि आपका वो लॉन्ग कास्टिंग सही से हो और नॉट्स में कहीं टच ना हो। और ये एक बहुत बेहतरीन रॉड है ये वाला भी। तो इसका देखते हैं क्या है डिटेल्स। तो pioneer और Dogtooth two power graphite popping rod, और ये आता है 8.3 फीट, 8.3 फीट, तो ऑलमोस्ट एक टू फीट होगा और बाकी रॉड का वो ये रहेगा, क्योंकि क्लियर डिटेल में दे दूंगा, वहाँ चेक कर सकते हैं। और इसका लिफ्टिंग, लिफ्टिंग दिया है 36.4 किलो, 36.4 किलो डेडलिफ्ट है। जी टी वॉरियर से 10 किलो और ज़्यादा इसका पावर है लिफ्टिंग में, लिफ्टिंग में दिया है। और कास्टिंग वेट दिया है 150 ग्राम टू टी 300 ग्राम, तो ऑलमोस्ट वो रॉड से 100 ग्राम और एक्स्ट्रा कास्टिंग वेट इसमें दिया है। तो आपके हिसाब से जो ल्योर्स खेलते हैं उस हिसाब से आपके हिसाब से देख के ले सकते हैं। बहुत बेहतरीन रॉड है और ख़ासकर इसमें लाइन रेटिंग पी एट और ओस में दिया है। ये मैं ट्रांसलेट करके कैटलॉग में दे दूंगा, वहाँ पे चेक कर सकते हैं। और बस डिटेल इसमें इतना ही है। और ये जैसे मैं बताया था hundred percent carbon, hundred percent carbon आता है, तो यहाँ पे चेक कर सकते हैं। प्लस जो सिंगापुर का ये दिया है यहाँ पे वो वाला। तो पॉपिंग रॉड जिनको भी ये पसंद आ रहा है आप कल इसको बुकिंग कर सकते हैं, बहुत बेहतरीन रॉड है। तो उसके बाद <clears throat> देखते हैं नेक्स्ट क्या आया हमारे पास। नेक्स्ट आया है सर्फ रॉड। तो सर्फ रॉड देखते हैं pioneer में। pioneer में जो बहुत मांग कर रहे थे सर्फ रॉड, क्योंकि इसमें पेन में शायद, हाँ पेन में सर्फ रॉड लेके आया था, लेकिन वो थोड़ा बहुत एक्सपेंसिव है, ऑलमोस्ट फोर्टीन थाउजेंड थर्टीन थाउजेंड के आसपास है। लेकिन बहुत लोग बोले कि उतना एक्सपेंसिव हमें थोड़ा आ, मुश्किल है, बजट प्राइस में लाइए। तो चलिए बजट प्राइस में आपके लिए ये रॉड ला चुका हूँ, pioneer सर्फ रॉड। तो ये बहुत बेहतरीन रॉड है, ये भी रेगुलर आ रहा है और अच्छा मूविंग भी है और अच्छे रिजल्ट्स भी आ रहे हैं इस पर। क्योंकि जैसे मैं बोलता हूँ, मैं हर किसी के लिए लाते रहता हूँ, बजट वालों के लिए भी, हाई रेंज वालों के लिए भी और लो रेंज वालों के लिए भी लाते ही रहता हूँ। मुझे क्या है, जैसे मैं बोलता हूँ सब लोग चाहिए मुझे। तो चलिए देखते हैं pioneer और ये आता है size thirteen feet thirteen feet में आता है। और बाकी जो है फोर्टीन फीट फिफ्टीन फीट तो इसमें इस बार थ्री साइजेस में आया है। ऑलमोस्ट पिछली बार शायद एक साइज़ या दो साइज़ आया होगा, इस बार थ्री साइज़ में लेके आया हूँ। जिनको जो साइज़ चाहिए आप लोग ले सकते हैं। तो ये देख सकते हैं बजूका बजूका बोलता हूँ मैं इसको क्योंकि बहुत हेवी है। तो हेवी रॉड्स हैं pioneer में। तो चलिए पहले एक एक फिनिश करते हैं, क्योंकि ये तीनों एक साथ पकड़ूँगा, कुछ भी मैं समझा नहीं सकूँगा। तो pioneer सर्फ रॉड यहाँ पे थोड़ा डिटेल देख सकते हैं, शायद दिख रहा होगा क्योंकि शाइनिंग भी है, शायद थोड़ा लो भी दिखता है। और यहाँ पे लोगो देख सकते हैं सिंगापुर, सिंगापुर, क्योंकि कंपनी जो है सिंगापुर, सिंगापुर की कंपनी है। और यहाँ पे कार्बन, कार्बन का हंड्रेड परसेंट लोगो भी चेक कर सकते हैं। और बाकी यहाँ पे डिटेल दिया है, और ये भी बहुत अच्छा क्राफ्टिंग किए हैं, बहुत अच्छा डिज़ाइन दिए हैं, तो बहुत बेहतरीन है जो surf rod, surf rod thirteen feet में। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मेड इन चाइना दिया है। जैसे मैं बोलता हूँ मैन्युफैक्चर चाइना, लेकिन ब्रांड डिस्ट्रीब्यूटर और जो ब्रांड होल्डर्स जो होते हैं वो सिंगापुर से हैं। जैसे मैं हर बार बताते रहता हूँ, सेम कॉन्सेप्ट है वो वाला। और बाकी रॉड का डिटेल देखते हैं, पहले ये देख लीजिए, रॉड का डिटेल से पहले ये देख लीजिए मेरा हाथ कितना मोटा है, लेने से पहले सोच लीजिए, क्योंकि खासकर खासकर ये बनता है रॉड सॉल्ट वाटर फिशिंग के लिए। तो बहुत लोग वो, जैसे मैं हर बार बोलते रहता हूँ, कंफ्यूज होके फ़ोटोज़ देख के थ्री पीस में है बोल के ले लेते हैं, बाद में सोचते हैं, तो वो सोचने में नहीं देता हूँ, यहीं पे क्लियर कर देता हूँ। तो हाँ, रॉड का डिटेल बताना भूल गया। Surf rod XC two heavy surf rod और पावर ग्राफाइट रॉड है, थर्टीन फीट का है, थर्टीन फीट और लाइन रेटिंग दिया है twenty five to fifty L B line rating. और इसका डेडलिफ्ट है twenty two kilo point seven, twenty two almost twenty three kilo deadlift है। ट्वेंटी थ्री किलो आप आराम से निकाल के फेंक सकते हैं ये रॉड्स पे, क्योंकि ये उतने हेवी आते हैं। और बाकी वैसे तो मत करिए, क्योंकि अपना चीज़ है, हम सेफ्टी करना है, तो वैसे मत करिए। वैसे भी वैसा ट्वेंटी टू किलो कौन लिफ्ट करेगा, मैं यहाँ पे आठ किलो लिफ्ट करता हूँ, पूरा आ, थक जाता हूँ। तो ट्वेंटी किलो आप नहीं करेंगे पता है, फिर भी जितना हो सकता है किनारे में लीजिए। और कास्टिंग वेट दिया है इसमें 100 to 250 gram casting weight दिया, बढ़िया कास्टिंग वेट है, क्योंकि ये रॉड्स को वो कास्टिंग वेट चाहिए, क्योंकि पूरा जैसे मैं भी बताता हूँ सॉल्ट वाटर में खासकर पूरा विंड को फाड़ के निकलना है, अपना लाइन और अपना ल्योर या तो लाइव बेट कुछ भी हो निकलना है, तो इतना कास्टिंग वेट चा, चाहिए। प्लस रॉड जितना लेंथ रहता है उतना लॉन्ग आपका कास्टिंग जाता है, बहुत बेहतरीन है। और एक्शन हैवी है, एक्शन हैवी रॉड है। तो ये हो गया आपका बट जो आगे का। उसके बाद नेक्स्ट टिप मैं बताता हूँ, सेकेंड टिप। और बाकी जितना मैं यहाँ बता रहा हूँ, क्यों बता रहा हूँ इतना क्लियर से, ताकि ये दो रॉड को मैं उतना एक्सप्लेन नहीं करूँगा। ये एक ही रॉड का एक्सप्लेन ज़्यादातर पूरा क्लियरली होगा, क्योंकि ये सेम रॉड है, बस उसमें casting weight, deadlift plus line line rating, ये बस तीन हम ऑब्जर्व करेंगे, बाकी जो है सब यहीं पे मैं क्लियर कर दूंगा। तो सॉरी, ओके, इसमें गाइड डैमेज हुआ है, नो प्रॉब्लम, मैं वो चेंज कर लूँगा। तो उसके बाद देखिए ऐसे मुझे खुद ऐसे बहुत आ जाते हैं, लेकिन क्या करें, कुछ ना कुछ कंपनी से बात करके हम कराना है, भेजना है, फिर रिटर्न दूसरा मंगाना है तो रेडी कराना है, होता है। रॉड्स है, इतने इतने बड़े गाइड्स आते हैं तो होता है, कर लेंगे, कोई बात नहीं। बाकी रॉड देख लीजिए, बेफिक्र रहिए, आपको वैसे नहीं आएगा, यहाँ से पूरा चेक करके ही पैक करेंगे, बेफिक्र रहिए। और बाकी आगे का ये गाइड, तो ये देख सकते हैं, ये गाइड बहुत बेहतरीन दिया है, जो आपको ट्रैवल ट्रैवल करने में बहुत सेफ करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फोल्डिंग, तो ये पूरा फोल्ड हो जाता है और ये ऐसे आ जाता है। और कभी भी आप इसको पुशअप करना है तो यहाँ नीचे से आप उसको पुशअप करना है, नीचे से, जैसे ट्रिगर आता है, ट्रिगर जैसा, यहाँ से मत करिए, पूरा टूट के जाएगा, ट्रिगर जैसा यहाँ से आपको लूज करना है, तो ऐसे ट्रिगर जैसा, तो ये परफेक्ट उसका अनलॉक लॉक करने का सिस्टम होता है। बाकी यहाँ पे खींचिए मत, वो कभी भी फ्यूचर में बेंड टूटना कुछ भी हो सकता है। तो सेफ्टी सेफ्टी ट्रिगर, तो चलिए बढ़िया है। ये सेकेंड जॉइंट आता है और आपके रॉड का। उसके बाद थर्ड जॉइंट, थर्ड जॉइंट देखते हैं, आगे का टिप, ये आगे का आपका टिप आता है और बाकी बहुत हैवी है, आगे का टिप भी देख सकते हैं और इसका गाइड भी चेक कर लेते हैं। तो <clears throat> ओके, आगे का ये गाइड भी चेक कर सकते हैं कितना बढ़ा दिया है, ताकि आपका वो, खासकर मैं जैसे बोलते रहता हूँ, खासकर ये लाइव बाइट में लीडर लाइन ज़्यादा यूज़ होता है, तो almost five metre, three metre, two metre भी हो सकता है, लेकिन रॉड के हिसाब से, कास्टिंग के डिस्टेंस के हिसाब से अपना लीडर लाइन यहाँ से अपने रील में भी फिल हो सकता है। तो कास्टिंग के समय पूरा सेरेमिक्स में सीधे सीधे सही से आउट हो जाए, उसीलिए पहले से सेरेमिक आपको गाइड बढ़ा दिया है यहाँ पे, ताकि वो डिस्टर्बेंस ना हो, सेरेमिक्स जल्दी ख़राब ना हो, उसीलिए। तो थर्टीन फीट का रॉड है और बाकी बाकी थर्टीन फीट हो गया। और प्राइस प्राइस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं क्या प्राइस रहेगा। उसके बाद देखते हैं फोर्टीन फीट।
फोर्टीन फीट में। और बॉक्सेस जो देख रहे हैं, जो मैं वहाँ से निकाल रहा हूँ, वही फुल बॉक्सेस हैं। जैसे मैं बोला पहले जैसा अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, जितना जल्द हो सकता है, क्योंकि एक्सप्लेन में मैं टाइम दे दूँगा, लेकिन वो अनबॉक्सिंग में ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, यही सोच के मैं थोड़ा जल्द जल्द फिनिश कर रहा हूँ। तो उसके बाद आता है फोर्टीन फीट। फोर्टीन फीट में भी ऑलमोस्ट आपको सेम है, डिट्टो रॉड है, बाकी पूरा रॉड डिटेल जैसे बताया था वैसे ही रहेगा। और गाइड, गाइड भी इसमें भी सेम दिया है, फोर्टीन फीट में भी सेम दिया है। और ऑलमोस्ट कितने गाइड्स हैं वो सब मैं कैटलॉग में दे दूंगा, वहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो इसका रॉड का डिटेल बताता हूँ। फोर्टीन फीट है और line rating almost twenty to twenty five to fifty L B, line rating same है। और deadlift twenty two point seven almost same deadlift है। और casting weight hundred to two fifty gram सब सेम है, डिट्टो है, बस साइज चेंज है, थर्टीन फीट फोर्टीन फीट। तो चलिए फिफ्टीन फीट में क्या है देखते हैं, क्योंकि जैसे मैं बोलता हूँ बहुत लोग बताने के बाद थोड़ा समझ में आता है, उस हिसाब से लेते हैं, तो चेक कर लेते हैं। वैसे भी ज़्यादा रॉड्स नहीं है, लास्ट फाइनल है तो फिनिश कर लेंगे। तो फिफ्टीन फीट में तो ये देख सकते हैं fifteen feet, almost fifteen feet means आप समझ चुके, आपको एक पीस पाँच फीट का आता है, एक पीस पाँच फीट का आएगा। छोटा मोटा रॉड नहीं है, प्लीज़ पूरा वीडियो देख लीजिए, देख के रॉड खरीदिए। और ये खासकर जैसे मैं बोला सर्फ रॉड के लिए, सॉल्ट वाटर फिशिंग के लिए, तो ये देख सकते हैं उससे भी हेवी है, उससे भी हेवी आता है ये रॉड। तो बाकी लाइन रेटिंग, लाइन रेटिंग देखते हैं और कास्टिंग वेट देखते हैं। लाइन रेटिंग दिया है twenty five to fifty L B, deadlift twenty two point seven almost twenty three, और casting weight hundred to two fifty gram. Almost तीन रॉड का भी सस्पिकेशन सपिकेशन जो भी बोलते हैं, आ, वो बोलना ही छोड़ दिया मैं, फिर भी अभी स्टार्ट किया हूँ, तो जो भी है वो सेम रहेगा। आ, बाकी कैटलॉग में आप चेक कर सकते हैं। और ख़ासकर पिछली बार भी मैं एक्सप्लेन किया था ये रॉड के बारे में, ये खासकर सॉल्ट वाटर फिशिंग के लिए है। नॉर्मल अगर कार फिशिंग में वगैरह आप इसको इन्वेस्ट करके खेलना चाह रहे हैं, आप लोग भी कर सकते हैं, लेकिन रॉड बहुत हेवी आता है, आप देख के ले सकते हैं। और बाकी surf fishing, surf fishing जैसे मैं पिछली बार क्लियरली एक्सप्लेन किया हूँ, पेन, पेन के रॉड में दो तीन वीडियो, शायद दो तीन वीडियो के नीचे है, आप वहाँ पे जाके इसका वीडियो चेक कर सकते हैं, क्लियरली एक्सप्लेन किया हूँ, क्योंकि अभी ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहता हूँ मैं। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही, और <clears throat> बाकी बाकी तो बहुत सारा है, कुछ नहीं बोलूँगा, जो अपलोड आएगा आएगा, देखिए। अगर कुछ चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए, देखते हैं, जो कमेंट ज़्यादा रहेगा उस हिसाब से वीडियोस हो जाएंगे। तो प्रोडक्ट्स ऐसे ही बताता हूँ। प्रोडक्ट जो है pioneer में बाइट कास्टिंग, बाइट कास्टिंग जो हमारा favourite rod pioneer Adrift unbreakable, unbreakable मेरे इस वो रॉड के भी वीडियो देख सकते हैं। डेडलिफ्ट जब सीधे यूट्यूब पे जाइए, pioneer Adrift testing video, आपको शायद दो तीन वीडियो सिर्फ मेरे ही निकलेंगे, बाकी किसी के भी आपको मिलेंगे नहीं वीडियो उसके ऊपर डेडलिफ्ट किया हुआ है। मैं किया हूँ टेन किलो तक, five kilo, eight kilo, ten kilo, check कीजिए वीडियो, आपको बहुत जल्द सिर्फ टाइप कीजिए आ जाएगा। बहुत बेहतरीन रॉड है। तो वो रॉड्स आ चुके हैं। और pioneer fire, उल्ला, उसके साथ बहुत सारे हैं, निकाल चुका था मैं, लेकिन सोचा ये वीडियो ही बहुत लंबा जाएगा तो उसे ज़्यादा टाइम नहीं देंगे, उसको फिर रख दिया मैं, वो नेक्स्ट वीडियो कर लेंगे। तो बताइए वीडियो में आपको रॉड नेक्स्ट वीडियो चाहिए या pioneer का एसेसरीज चाहिए, तो उस हिसाब से वीडियो होगा। और बाकी लुकाना का भी बहुत सारा स्टॉक आ चुका है, देखते हैं एक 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 करके फिनिश करते जाएंगे, तब तक इसमें से जो भी पसंद आ रहा है आप कल से बुकिंग कर सकते हैं। और बहुत बहुत शुक्रिया सभी भाइयों का जो इतना लाइक और सपोर्ट कर रहे हैं, हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, इंशाल्लाह अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट ला के देने की कोशिश करूँगा। शुक्रिया।